नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel your legal rights में। मैं हूं एडवोकेट vishvender chaudhary। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। दोस्तों, किसी भी केस से संबंधित अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर अपना सवाल हमसे पूछ सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे ipc की dhara 466 की, जो कहती है forgery of records of court और पब्लिक register. जितने भी कोर्ट से संबंधित जो दस्तावेज हैं जो इशू किए जाते हैं, उनको फॉर्ज तरीके से यानी नकली तैयार करके उनका कहीं इस्तेमाल करना। एक छोटा सा एग्जाम्पल के माध्यम से समझते हैं कि मान लीजिए किसी व्यक्ति का तलाक का मुकदमा कोर्ट के अंदर चल रहा है और मामला पेंडिंग है काफ़ी दिनों से, वो शादी करना चाहता है, तो उसने क्या किया, कोर्ट से एक जो डिग्री होती है तलाक की डिग्री के एक फर्जी दस्तावेज तैयार किए, पूरा ऑर्डर टाइप किया, मोहर लगाई और जैसे कोर्ट से कॉपी मिलती है सेटिस्फाइड कॉपी, उस तरह का बिल्कुल फर्जी दस्तावेज तैयार कर लिया और उसके माध्यम से शादी कर ली। अब जब नॉलेज में आया लोगों की, जब पता लगा कि भाई इसकी तो अभी तलाक ही नहीं हुआ है, तो उसके खिलाफ जो फर्जी डिग्री के आधार पर अगर सेक्शन अट्रैक्ट होगा तो 466 भी अट्रैक्ट होगा, क्योंकि वो दस्तावेज कोर्ट से संबंधित था। कुछ मामलों में सिविल मुकदमों में अक्सर होता है कि जब कुछ परिवार के लोग एक दूसरे मुकदमा डालते हैं तो उसमें जीपीए देने का भी अधिकार होता है, नहीं पावर होती है कि आप हमारे बिहाफ पर मुकदमे को फाइट कर लें। तो उसमें कभी-कभी क्या होता है कि कुछ लोगों को वो अधिकार दिया नहीं जाता, एक फर्जी जीपीए बना के, पावर अटॉर्नी बना के उसके बिहाफ पर मुकदमा फाइट कर लेते हैं और उस मुकदमे में मिसयूज़ करके अपनी पावर्स का और एक पार्टी के नाम करवा देते हैं। जब बाद में पता चलता है तो हमने तो इस तरह का मुकदमा हम पे कोई ना तो कोई नोटिस आया, ना हमने किसी को इस तरह की पावर अटॉर्नी बना के दी है। यानी वो कोर्ट से संबंधित जो दस्तावेज है, अगर इस तरह के जो तैयार करके उनका मिसयूज़ किया जाएगा या उनका इस्तेमाल किया जाएगा तो मुकदमा 66 का अट्रैक्ट होगा, 466 का। अब पब्लिक register की बात करें, जो बर्थ सर्टिफिकेट होते हैं हमारे, डेथ सर्टिफिकेट हो गए, मैरिज सर्टिफिकेट हो गए, इनको कोई फर्जी तरीके से इस्तेमाल करेगा, जो किसी ऑफिसर की कस्टडी के जो डॉक्यूमेंट हैं उनको अगर कोई फर्जी क्रिएट करेगा तो भी उसके खिलाफ ipc की dhara 466 का मुकदमा तैयार होगा। दोस्तों, अगर इसमें हम सज़ा की बात करें तो इसमें 7 साल तक का पनिशमेंट का प्रोविज़न, साथ साथ जुर्माना भी है। ये एक नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस है। नॉन कॉग्निजेबल ऑफेंस वो होते हैं जिसमें पुलिस पहले नोटिस देती है, इन्वेस्टिगेशन करती है, फिर गिरफ्तार करती है। नॉन बेलेबल ऑफेंस यानी जब पुलिस आपको गिरफ्तार करके कोर्ट में पेश करेगी तो आपकी जमानत नहीं होगी। साथ साथ लोअर ट्रायल मुकदमा है और नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस है, यानी किसी भी तरीके का कोई भी समझौता आपके साथ नहीं किया जा सकता। आशा करते हैं दोस्तों हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपके काम आएगी। फिर एक नई जानकारी के साथ आपसे दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।